नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। आज हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं कि आप फेसबुक पेज पे live streaming कैसे कर सकते हैं। लो क्वालिटी और हाई क्वालिटी में दोनों में ही मैं बताने वाला हूं और यह भी बताने वाला हूं कि आप vmix का आउटपुट का क्वालिटी कैसे बढ़ा सकते हैं। होता क्या है कि मान लीजिए हमने vmix की स्ट्रीमिंग में जा करके वहाँ से क्वालिटी तो हमने बढ़ा दिया, अगर vmix का हम आउटपुट का क्वालिटी नहीं बढ़ाते हैं तो वो हमारा प्रॉपर फेसबुक हो या फिर यूट्यूब हो, प्रॉपर हाई क्वालिटी में आपको नहीं देगा। चलिए हम सिस्टम पे चल के प्रॉपर आप लोगों को गाइड करते हैं। आपसे निवेदन है कि आप हमारे अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि vmix के रिलेटेड या फिर टेक्निकल के रिलेटेड इस, इस चैनल पे आपको वीडियोस मिलते रहते हैं।
तो सबसे पहले हम चलते हैं अपने फेसबुक पे लॉगिन कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने क्रोम ऑलरेडी ओपन करके रखा हुआ है। यहाँ पे आपको फेसबुक सर्च करना है अपने क्रोम में या फिर किसी भी ब्राउज़र में। यहाँ पे हमने अपना फेसबुक पेज को लॉगिन कर लिया है और एक पेज हमने बनाया हुआ है जो Vineet Pandey vMix के नाम से। आप यहाँ देखेंगे कि यहाँ पे लाइव वीडियो का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। बस कुछ नहीं करना, आपको इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे हमने क्लिक कर दिया। अगर मान लीजिए आप क्रिएट इवेंट करना चाहते हैं जैसे अपकमिंग में, तो उस तरह से आप यहाँ पे शेड्यूल कर सकते हैं प्रॉपर टाइटल वगैरह डाल करके। मैं यहाँ पे लाइव करने वाला हूँ, गो लाइव, जो कि प्रेजेंट तुरंत ही मैं लाइव करके आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पे हम गो लाइव पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। यहाँ पे अभी हम यहाँ पे इसे अलाउ कर देंगे अपना कैमरा, ठीक है। यहाँ पे अलाउ करने के बाद अभी देख रहे हैं कि यहाँ पे हमें दोनों ही ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ पे हम इसे क्लोज कर देंगे। क्लोज करने के बाद यहाँ पे देख रहे हैं कि स्ट्रीम सॉफ्टवेयर दिख रहा है, वेब कैम दिख रहा है। तो हमें स्ट्रीम सॉफ्टवेयर से स्ट्रीमिंग करना है, जो कि हम vmix सॉफ्टवेयर से स्ट्रीमिंग करने वाले हैं। तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पे हल्का सा स्क्रॉल करेंगे तो आपको एडवांस सेटिंग का ऑप्शन दिखेगा। यहाँ पे स्ट्रीम की तो हमें दिख गया है, मगर हमें स्ट्रीम यूआरएल की ज़रूरत है। तो यहाँ पे स्ट्रीम यूआरएल के लिए आपको यहाँ पे इस एरो पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखेंगे आपको सर्वर यूआरएल मिल जाएगा। तो चलिए हम सबसे पहले इसे क्या करते हैं, स्ट्रीम की को हम कॉपी कर लेंगे। अब यहाँ पे करना क्या है कि आपको यहाँ पे किस पर्पज़ से आप लाइव जा रहे हैं, यहाँ पे पूरा टोटल आपको टाइप कर देना है, टाइटल, डिस्क्रिप्शन। तो मान लीजिए हम टेस्टिंग कर रहे हैं तो यहाँ पे हम टेस्टिंग लिख देंगे, ठीक है। टेस्टिंग लिखने के बाद यहाँ पे हम यही लिख देते हैं। आप अपने अनुसार से पूरा प्रॉपर लिखिएगा जिससे कि सर्च लिस्ट वगैरह में आए। यहाँ पे आप पोस्टर वगैरह भी, थंबनेल वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम सेव कर देंगे।
सेव करने के बाद यहाँ पे अभी हम चलते हैं अपने, अपने vmix software में और यहाँ पे की दोनों हम डालते हैं। यहाँ पे हम कुछ आ जाते हैं, आप लोगों को बताने वाले हैं कि इसका आउटपुट, हमारा प्रीव्यू यह है और ये आउटपुट फाइनल हमारा यह है। अगर मान लीजिए हम यहाँ पे स्ट्रीमिंग क्वालिटी से यहाँ पे कितना भी इंक्रीज कर लें, अगर यहाँ पे हमारा जो आउटपुट जा रहा है अगर यही हमारा इंक्रीज नहीं रहेगा तो आ, कोई फ़ायदा नहीं है। आपका जो यूट्यूब पे या फिर फेसबुक पे live streaming जाएगा वो लो क्वालिटी में ही जाएगा। तो आपको मैं सजेस्ट करूँगा यहाँ पे सेटिंग पे जाना है आपको। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे हल्का सा वेट कर लेते हैं। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आपको देख रहे हैं कि यहाँ पे डिस्प्ले पे जाना है। डिस्प्ले पे जाने के बाद यहाँ पे लिखा हुआ है आउटपुट साइज, ध्यान रखिएगा आउटपुट साइज जो लिखा है इसे इंक्रीज कर देना है। आप ध्यान रखिएगा अपने सिस्टम के अकॉर्डिंग करिएगा, नहीं तो ये सिस्टम पे आपके लोड पड़ेगा। अगर ग्राफिक्स वगैरह टाइटल वगैरह रन करते हैं तो आपके सिस्टम पे लोड पड़ेगा। तो आप अपने से उसके अनुसार से करें, सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन के अनुसार से। यहाँ पे फ्रेम रेट वगैरह जो भी है मैं डिफ़ॉल्ट यही रहने दे रहा हूँ। आपको अगर हाई क्वालिटी में स्ट्रीमिंग करना है तो यहाँ पे आप अपना जो कई ऑप्शन दिए हैं आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर सिस्टम आपका हैंग या लैग कर रहा है तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा और लो क्वालिटी पे भी आप आउटपुट साइज रख सकते हैं। तो यहाँ पे अभी हम डिफ़ॉल्ट पे ही रख, रख रहे हैं। आ, ओके कर दिया। अब हमारा आता है क्या कि स्ट्रीमिंग, यहाँ पे हम सेटिंग पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोगों को बता दें कि यहाँ पे तीन जो वन टू थ्री करके स्ट्रीमिंग दिया हुआ है, यहाँ पे आप तीन स्ट्रीम एक साथ ही कर सकते हैं। वन टू थ्री, एक हो गया हमारा फेसबुक का, एक यूट्यूब का और एक अपने इंस्टाग्राम का। अभी आता है हमारा डिग्नेशन। डिग्नेशन में आप यहाँ पे हमने कस्टम आर टी एम पी रखा है। अब बहुत लोगों का सवाल है कि सर हम अगर मान लीजिए कि ऐसे डायरेक्टली हम लॉगिन करना चाह रहे हैं फेसबुक से, हमारा हो नहीं रहा है, तो वो किस कारण नहीं हो रहा है? तो अगर आप अपने सॉफ्टवेयर को बाई किया हुआ है, जैसे वेबसाइट से आपने परचेज किया हुआ है, तो आपका यहाँ लॉगिन हो जाएगा, आप आसानी से कर सकते हैं। या फिर ट्रायल वगैरह आप यूज कर रहे हैं तो, तो भी आप लॉगिन कर सकते हैं। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा अगर आपने पायरेटेड वगैरह सॉफ्टवेयर यूज कर रहे हैं तो आप यहाँ पे आर टी एम पी से ही लाइव करें, क्योंकि अगर वैसे करेंगे तो I P block रहता है, वहाँ live streaming आपका नहीं होगा। तो यहाँ पे अब हमारा यहाँ आता है, तो आपको यहाँ पे स्ट्रीमिंग क्वालिटी पे इस पे ना क्लिक करके आप यहाँ पे जो सेटिंग डिफ़ॉल्ट उन्होंने सॉफ्टवेयर वालों ने वहाँ पे ऑलरेडी इनबिल्ड करके रखा हुआ है, आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। अगर मान लीजिए यहाँ पे फेसबुक का दिया हुआ है जो कि हाई क्वालिटी 1080 पे आप लाइव करना चाह रहे हैं, अगर उससे भी ज़्यादा आप लाइव करना चाहते हैं, देख रहे होंगे कि आपको यहाँ पे सिक्स एम बी पी एस दिख रहा है, तो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं आपको सजेस्ट करूँगा क्योंकि यूट्यूब पे तो आ, जो कि नॉर्मल अगर आप कर रहे हैं तो यहाँ पे 1080 पे ही live streaming करें, आपका बेस्ट चलेगा। आपका इंटरनेट स्पीड मान लीजिए कि अगर इतने पे live streaming करें तो दो सौ से पाँच सौ एम बी पी एस आपका इंटरनेट स्पीड होना चाहिए। ध्यान रखिएगा आपका डाउनलोडिंग स्पीड और अपलोडिंग स्पीड ये दोनों ही अंतर है। आपको अपलोडिंग स्पीड चेक करना है, ना कि आपको डाउनलोडिंग स्पीड। अपलोडिंग स्पीड आपको मान लीजिए कि हंड्रेड एम बी पी एस तो होना ही चाहिए। अगर वन जीरो एट जीरो पे live streaming कर रहे हैं तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं तो अभी मेरा इंटरनेट बहुत ही लो है तो मैं यहाँ पे डिफ़ॉल्ट पे ही रख लेता हूँ या फिर और कम पे ही कर देता हूँ। तो यहाँ पे one point five M B P S पे मैं कर दे रहा हूँ। यहाँ पे चलिए हम इसका स्ट्रीम की को कॉपी कर लेते हैं। स्ट्रीम की को हमने यहाँ पे कॉपी कर लिया, इसे हम पेस्ट कर देंगे। सर्वर यूआरएल को भी हम कॉपी कर लेते हैं, इसे भी हम पेस्ट करके यहाँ पे सेव कर देते हैं, सेव एंड क्लोज। अभी ये हमारा जो कि स्ट्रीम की हमने डाल दिया है, यहाँ पे हम कुछ नहीं करना, हमें स्ट्रीम पे क्लिक कर देना है। अब जैसे ही हमने स्ट्रीम पे क्लिक किया है, हमारा स्ट्रीमिंग जाने लगा यहाँ पे इस तरह से। अभी देखिए हमारा ये प्रॉपर आने लगा। अब हमारा जो फेसबुक पे लाइव है तभी जाएगा। यहाँ पे देख रहे हैं गो लाइव का ऑप्शन, आप जब तक गो लाइव नहीं करेंगे ये आपका पब्लिक नहीं जाएगा। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा गो लाइव आप जैसे ही करते हैं वो आपका लाइव जाने लगेगा। तो आपको यह वीडियो कैसा लगा, कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, तो मैं आपको ज़रूर ज़रूर रिप्लाई दूंगा। आप Instagram पे या फिर Telegram पे हमारे ज्वाइन हो जाइए, मैंने उसमें ग्रुप ऑलरेडी बना करके रखा है, तो वहाँ पे आप ज्वाइन हो जाएंगे तो आपको जो भी प्रॉब्लम है यार, मैं वीडियोस वगैरह बनाता हूँ तो उसका लिंक शेयर करता रहता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thank you.